Hello everyone, welcome to All India Students Community. मैं All India Students Community में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज आप लोगों के सामने 40 क्वेश्चन होंगे और इस mock test के इन 40 क्वेश्चन में हर एक सब्जेक्ट से आपको क्वेश्चन मिलेगा। देखते हैं आज आप कितना स्कोर कर पाते हैं। तो शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। And the first question is, जब किसी वस्तु का केवल एक क्रेता तथा एक विक्रेता होता है तब वह कौन सी स्थिति कहलाती है? जनता एकाधिकार, द्विपक्षीय एकाधिकार, विशेष विक्रेता एकाधिकार या डी क्रय का एकाधिकार। बताइएगा, जब किसी वस्तु का केवल एक क्रेता हो तथा एक विक्रेता हो तब वो कौन सी स्थिति कहलाएगी? And the correct answer is द्विपक्षीय एकाधिकार। तो जो लोग बी बोल रहे हैं उनका सभी का सही जवाब है। सारे स्टूडेंट फटाफट से जवाब दें। क्वेश्चन नंबर टू, कौन क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों का प्रायोजित करता है? क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों को प्रायोजित कौन करता है? भारतीय रिजर्व बैंक, विदेशी बैंक, राष्ट्रीय वाणिज्यिक बैंक या डी सहकारी bank. And the correct answer is राष्ट्रीय वाणिज्यिक बैंक। क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित में से किसके पास भारतीय सुरक्षा बलों पर सर्वोच्च कमान प्राप्त है? यहां पर सीधा सा क्वेश्चन यह है कि कमांडर कौन है ऑल डिफेंस फोर्सेस का? भारत के प्रधानमंत्री, भारत के रक्षा मंत्री, भारतीय केंद्रीय मंत्री परिषद या डी भारत के राष्ट्रपति। And the correct answer is Bharat के राष्ट्रपति। D is the correct answer. अगले क्वेश्चन पर आते हैं। दल बदल कानून भारतीय संविधान की किस अनुसूची में दिया गया है? दल बदल कानून ये किस अनुसूची अनुसूची के तहत आता है? दूसरी, दसवीं, तीसरी या चौथी? And the correct answer is दसवीं अनुसूची। तो जिन लोगों ने बी बोला है उनका सभी का सही जवाब है दसवीं अनुसूची। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फिफ्थ, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? बनारस हिंदू विश्वविद्यालय सुकुमार दत्त, मदन मोहन मालवीय, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद या मोतीलाल नेहरू। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय बताइएगा। And the correct answer is Madan Mohan Malviya, जिनको हम महामना के नाम से भी जानते हैं। क्वेश्चन नंबर 66, तराइन का द्वितीय युद्ध डैश के बीच लड़ा गया था। किस किस के बीच लड़ा गया? तराइन का द्वितीय युद्ध सिकंदर तथा पोरस, जयचंद तथा मोहम्मद गोरी, हे अकबर तथा हेमू या डी मोहम्मद गोरी तथा पृथ्वीराज चौहान। तराइन का द्वितीय युद्ध। And the correct answer is Mohammad Ghori और पृथ्वीराज चौहान। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी धातु पृथ्वी की भूपर्पटी में सबसे अधिक मात्रा में पाई जाती है? मैग्नीशियम, लोहा, तांबा या एल्यूमिनियम। वो कौन सी धातु है जो भूपर्पटी में सबसे अधिक मात्रा में मिलती है? And the correct answer is एल्यूमिनियम, बिल्कुल सही जवाब है जिन लोगों ने एल्यूमिनियम बोला है। अगला क्वेश्चन, एल्यूमिनियम तथा आयरन ऑक्साइड की अत्यधिक मात्रा वाली मृदा को आप क्या कहेंगे? उस मिट्टी के अंदर जिसके अंदर एल्यूमिनियम और आयरन ऑक्साइड की अधिकता हो, उस मिट्टी को आप क्या बोलोगे? चरागाह मृदा, पेडल्फर, चर्नोजेम या फिर पोडजोल मृदा। करेक्ट आंसर बोलेगा। क्वेश्चन नंबर 68 आपकी स्क्रीन पर। भाई जिन लोगों ने अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया, लाइक और शेयर कर दो। डेली 8 बजे mock test आप लोगों को पता ही होगा। And the correct answer is very good B, pedalfer मृदा। क्वेश्चन नंबर 69, लाल सड़न रेड डॉट बीमारी निम्नलिखित में से किस पौधे को होती है? या आपने देखी होगी रेड डॉट बीमारी, जो गांव गांव ग्रामीण क्षेत्र से हैं उनको इस बीमारी के बारे में पता होगा। धान, गन्ना, सरसों या गेहूं। रेड डॉट बीमारी, लाल सड़न। And the correct answer is गन्ना। लाल लाल लाइन सी बन जाती है ना, हाँ बिल्कुल। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन एक संयोजी ऊतक नहीं है? रक्त, अस्थि, त्वचा या स्नायु। कौन एक संयोजी ऊतक नहीं है? And the correct answer is त्वचा। क्वेश्चन नंबर 71, निम्नलिखित में से कौन से सूक्ष्मजीवी पोलियो तथा चेचक जैसी गंभीर बीमारियों के कारण है? कौन से है वो सूक्ष्मजीवी जो पोलियो और चेचक जैसी गंभीर बीमारियों के कारण है? बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ, शैवाल या विषाणु। And the correct answer is विषाणु। क्वेश्चन नंबर 72, सामान्यतः उत्तल दर्पण को प्रयोग डैश में होता है। उत्तल दर्पण का प्रयोग आप किसमें करते हैं? सौर चूल्हा, नेत्र अंतर्दर्शी, अग्रद्वीप का प्रतिक्षेपक या पश्चदर्शी दर्पण। बताइएगा करेक्ट आंसर क्या होगा? And the correct answer is D, पश्चदर्शी दर्पण। D is the correct answer. Question number 73, आवृत्ति का एसआई मात्रक क्या है? आवृत्ति, आवृत्ति का एसआई मात्रक। And the correct answer is D, hertz. Question number 74, निम्नलिखित में से कौन सा एक संशोधक बटन है? कौन सा है एक संशोधक button? And the correct answer is control shift alt. सभी जो है ये संशोधक बटन है। दोस्तों कितने लोगों को मई के कंप्लीट करंट अफेयर्स चाहिए हिंदी और इंग्लिश में? जल्दी से बताओ, चाहिए कि नहीं चाहिए? अगर चाहिए तो अभी ऑफर चल रहा है, आज लास्ट डे है। मेरा ये नंबर है seven eight two seven zero three four three double four. इस नंबर पर आप पेमेंट करके सिर्फ twenty five rupees, only twenty five rupees आज आज के लिए ऑफर है। अगर आप अभी पेमेंट करते हैं तो आपको पेटीएम, फोन पे, गूगल पे करना होगा इस नंबर पर, और आपको 5 जून को ये करंट अफेयर्स भेज दिए जाएंगे। लास्ट डे है तो आज ही अपना नाम रजिस्टर करा लो। ट्वेंटी फाइव रुपीज का पेटीएम, फोन पे, गूगल पे करके इस नंबर पर स्क्रीनशॉट भेज देना, आपको ऐड कर दूंगा मैं। चलो अगले क्वेश्चन पर आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी एक निष्क्रिय गैस है? हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन या आर्गन। निष्क्रिय गैस कौन सी है? And the correct answer is D argon. Question number 76, ozone oxygen का एक डैश है, अपरूप, समस्थानिक, समभारिक या सम न्यूट्रॉनिक। ओजोन ऑक्सीजन का डैश है। And the correct answer is अपरूप। Question number 77, red data book में निम्नलिखित में से कौन सा डाटा पाया जाता है? रेड डाटा बुक, तो रेड डाटा बुक में मिलता है सभी विलुप्त प्राय प्रजातियों का, तो करेक्ट आंसर होगा सी। क्वेश्चन नंबर 78, झूलती मीनारों वाली एक मस्जिद भारत के किस शहर में स्थित है? झूलती मीनारों वाली एक मस्जिद भारत के किस शहर में स्थित है? कानपुर, अहमदाबाद, जयपुर या रांची? बताइएगा क्या होगा इसका सही जवाब। झूलती मीनारों वाली एक मस्जिद, बोलिएगा कहां पर है झूलती मीनारों वाली एक मस्जिद? And the correct answer is Ahmedabad. Question number 79, Tawang के पास भारत का भूमि विवाद निम्नलिखित में से किस देश के साथ है? तवांग के पास किसके साथ है भूमि विवाद? And the correct answer is China, चीन। क्वेश्चन नंबर 80, निम्नलिखित में से कौन से अधिकार को मौलिक अधिकारों से हटाकर एक सामान्य कानूनी अधिकार बना दिया गया है? जीवन की रक्षा तथा दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार, बी संपत्ति का अधिकार, सी शिक्षा का अधिकार या डी धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। तो कौन से मौलिक अधिकार को हटाकर एक सामान्य कानूनी अधिकार बनाया गया है? And the correct answer is संपत्ति का अधिकार। क्वेश्चन नंबर 81, कौन सा मौलिक कर्तव्य के अंतर्गत नहीं आता? सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा, बी प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण तथा उसमें सुधार करना, सी सद्भाव को बढ़ावा देना या डी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का संरक्षण। कौन सा मौलिक कर्तव्य के अंतर्गत नहीं आता है? And the correct answer is अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का संरक्षण। यहां पर कुछ सुधार आंदोलन है और उनके संस्थापक आपको मैच करना है। देखते हैं कितने लोग सही जवाब दे पाएंगे। आर्य समाज, ब्रह्म समाज, वेद समाज, प्रार्थना समाज। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कभी कभी डायरेक्ट पूछा जाता है। आर्य समाज के संस्थापक का नाम, ब्रह्म समाज के संस्थापक का नाम। तो चार क्वेश्चन यहां से आप लोगों के जो है कवर हो जाएंगे। And the correct answer is Arya Samaj Dayanand Saraswati, Brahmo Samaj Raja Ram Mohan Roy, Ved Samaj के श्रीधरलू नायडू और Prarthana Samaj Atmaram Pandurang. And the correct answer is B. B option यहां पर एकदम सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सचिन तेंदुलकर की आत्मकथा का क्या नाम है?
सचिन तेंदुलकर की आत्मकथा Numbers to Lie, Playing It My Way, Once Upon a Time, What Is Remembered. Sachin Tendulkar की आत्मकथा। And the correct answer is Playing It My Way. Question number 84, सर्वाधिक गोखुर झीलें किस नदी की निचली घाटी में पाई जाती है? नील नदी, मिसिसिपी नदी, कावेरी या गंगा नदी? सर्वाधिक गोखुर झीलें। And the correct answer is Mississippi नदी। क्वेश्चन नंबर 85, राष्ट्रपति द्वारा संसद के दोनों सदन के लिए कुल कितने सदस्यों को नामित किया जा सकता है राष्ट्रपति द्वारा? And the correct answer is 14। Question number 86, Bharat में आर्थिक विकास का सूचक किसे माना जाता है? भारत में आर्थिक विकास का सूचक औद्योगिक विकास को, आर्थिक विकास को, कृषि विकास को या डी राजनैतिक विकास को? And the correct answer is औद्योगिक विकास को। क्वेश्चन नंबर 87, विश्वविख्यात रॉक गार्डन कहां पर स्थित है? विश्वविख्यात रॉक गार्डन कहां पर है? कलकत्ता, जयपुर, चंडीगढ़ या Bangalore? And the correct answer is Chandigarh. Question number 88, Mother Teresa को नोबेल पुरस्कार 1979 में किस क्षेत्र में मिला था? शांति के क्षेत्र में, भौतिक विज्ञान, अर्थशास्त्र या साहित्य? मदर टेरेसा को नोबेल पुरस्कार। And the correct answer is A, शांति के क्षेत्र में। क्वेश्चन नंबर 89, अंतरिक्ष की यात्रा करने वाली पहली प्रथम महिला। जवाब दीजिएगा, चार ऑप्शन आपके सामने है। अच्छा, कितने लोगों को लगता है कि जीके इंप्रूव नहीं हो रहा है और जीके कैसे इंप्रूव करना है आप जानना चाहते हैं? कितने स्टूडेंट्स हैं जो नए जुड़े हैं? पुराने वालों को मैं बता चुका हूं, जो नए हैं और आज पहली बार वीडियो देख रहे हैं इस चैनल पे, उन लोगों को मैं फिर से बता देता हूं, डेली सवा छह बजे करंट अफेयर्स का क्लास होता है। अब आप बोलोगे करंट अफेयर्स का जीके से क्या संबंध है? एक क्लास, दो चार क्लास लेकर देखो, आपको खुद समझ में आ जाएगा मेरी करंट अफेयर्स का संबंध जीके के साथ क्या है। आपका पॉलिटी, ज्योग्राफी, हिस्ट्री सारी कवर करा दूंगा रोज सिर्फ करंट अफेयर्स पढ़ा के, तो आप लोगों का कम से कम 40% सिलेबस डेली 15 से 20 मिनट का एक वीडियो देख के कवर हो जाएगा। तो जरूर देखा करें करंट अफेयर्स का वीडियो। मैं सिर्फ वहां पर करंट अफेयर्स ही नहीं, आप लोगों का जीके भी प्रिपेयर करा रहा हूं। और बहुत सारे स्टूडेंट्स जो मुझसे जुड़े हैं, एक दो महीना हो गया है, वो सच बताएं कि आप लोगों के अंदर चेंज देखने को मिल रहा है या नहीं दे, देखने को मिल रहा है। कमेंट्स आपके हैं, बताइएगा दूसरे स्टूडेंट्स को भी। And the correct answer is बिल्कुल C is the correct answer, Valentina Tereshkova. Question number eight ninety, Shankaracharya ने चार मठों की स्थापना कहां कहां पर की? शंकराचार्य ने, चार ऑप्शन आपके सामने है, ध्यान से पढ़िए और जवाब दीजिए। शंकराचार्य ने चार मठों की स्थापना कहां पर की? And the correct answer is Badrinath, Puri, Sringeri और द्वारिका। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस नृत्य का उद्भव ब्रजभूमि की रासलीला से हुआ? कथकली, कथक, मोहिनीअट्टम या सत्रिया? किस नृत्य का उद्भव ब्रजभूमि की रासलीला से हुआ है? And the correct answer is Kathak. Question number 92, Ajanta गुफा की चित्रकारी किस धर्म से संबंधित है? भाई जो पहली बार आज हमारे इस वीडियो को देख रहा हो वो नीचे कमेंट सेक्शन में एक बार हेलो जरूर लिखकर भेजेगा। वो आज अपने नाम के साथ हेलो और उसके साथ लिखेगा न्यू, हेलो न्यू। मुझे पता लगेगा कितने स्टूडेंट्स पहली बार जुड़े हैं, पहली बार चैनल पर आए हैं। बौद्ध धर्म, and the correct answer is बौद्ध धर्म। क्वेश्चन नंबर 93, चिपको आंदोलन पर्यावरण संरक्षण से संबंधित है। इस आंदोलन के प्रणेता कौन थे? श्री पांडुरंग हेगड़े, बाबा आमटे, सुंदरलाल बहुगुणा या Rajendra Singh? And the correct answer is Sunderlal Bahuguna. Question number 94, APEC का पूर्ण रूप क्या है? एपीईसी का फुल फॉर्म, ये थोड़ा इमेज जो है थोड़ा ब्लर हो गया। एपीईसी का पूर्ण रूप, and the correct answer is Asia Pacific Economic Cooperation. Asia Pacific Economic Cooperation मैं लिख देता हूं, Asia Pacific Economic Cooperation. Question number 95, SIM का पूरा रूप क्या है? सभी अपने मोबाइल में सिम इस्तेमाल करते हैं, तो क्या आप जानते हैं सिम का पूरा रूप? सिम का पूरा रूप क्या है? सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल। क्या है? Subscriber identity module. A is the correct answer. Question number 96, राष्ट्रीय महामार्ग संख्या 1A का समाप्ति स्थल उड़ी, श्रीनगर, जम्मू या पठानकोट? नेशनल हाईवे 1A का समाप्ति स्थल क्या है? उड़ी, श्रीनगर, जम्मू, पठानकोट। बहुत बढ़िया। तो जो लोग बोल रहे हैं उड़ी, वो बिल्कुल सही बोल रहे हैं। And the correct answer is A. Question number 97, हाल फिलहाल में आने वाले एग्जाम्स में क्वेश्चन पक्का है। मैंने आपको जब आयुष्मान भारत योजना के बारे में पढ़ाया, बोला था ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। फिर कल मैंने आपको व्यय वंदना योजना से रिलेटेड अलग एक वीडियो पढ़ाया था, बताया था, जिसमें आपको सारी डिटेल बता दी गई थी। उज्ज्वला योजना को इस साल चार साल पूरे हो गए हैं। कितने साल? चार साल। तो यहां से क्वेश्चन जरूर बन सकता है। एक मई 2016 को प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना प्रारंभ की गई। उत्तर प्रदेश के किस जिले में प्रधानमंत्री द्वारा इस योजना को प्रारंभ किया गया? यह क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि उज्ज्वला योजना को हाल ही में चार साल पूरे हो गए, तो बताओ इस योजना को कहां से शुरू किया गया था और किसके द्वारा? तो प्रधानमंत्री द्वारा शुरू किया गया था। कहां पर? लखनऊ के किस जिले से? And the correct answer is Lucknow के बलिया जिले से उज्ज्वला योजना को स्टार्ट किया गया था। क्वेश्चन नंबर 98, प्रधानमंत्री आवास योजना की समय अवधि कितनी है? प्रधानमंत्री आवास योजना, तो इसकी समय अवधि है 2015 से 2022। क्वेश्चन नंबर 99, मैच करना है वन्यजीव और राज्य, जंगली गधा, सिंह पुच्छी मकाक, हुलोक गिब्बन। मैच करिएगा, करेक्ट आंसर क्या होगा? And the correct answer is 3 1 2, जंगली गधा गुजरात, वाइल्ड एस, सिंह पुच्छी मकाक केरल और हुलोक गिब्बन असम। तो करेक्ट आंसर होगा 3 1 2। And last but not the least question, Tata Institute of Fundamental Research कहां पर स्थित है? Tata Institute of Fundamental Research ये कहां पर स्थित है? And the correct answer is D, Mumbai. दोस्तों आप लोगों ने हाल फिलहाल में पीपीई किट का नाम बहुत सुना होगा, हाँ कि ना? पीपीई। आज आप लोगों के लिए question of the day, PPE का फुल फॉर्म क्या है? What does PPE stands for? इसका क्वेश्चन का जवाब मैं कल सुबह की वीडियो के अंदर आपको दे दूंगा सवा छह बजे, जो मेरा करंट अफेयर्स का वीडियो आएगा तो उसके अंदर देखते हैं। तब तक अगर आपको पता है तो आप बताइएगा पीपीई का फुल फॉर्म क्या है। देखते हैं कितने लोग इसका सही जवाब दे पाएंगे। जो लोग अभी तक जिन लोगों ने लाइक नहीं किया है वो भी एक बार लाइक का बटन दबा दें और अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बता दूं, आप लोगों के लिए एक ग्रुप बनाया गया है और एक बहुत ही बेहतरीन ग्रुप है जिसमें आप सिर्फ फिफ्टी रुपीज़ पे करके चार महीने का मेंबरशिप ले सकते हैं। चार महीने का मेंबरशिप, बिल्कुल सही सुन रहे हैं, चार महीने का membership. Seven eight two seven zero three four three double four इस नंबर पर आपको पेटीएम, फ़ोनपे और गूगल पे कर देना है। चार महीने का मेंबरशिप मिलेगा। वहाँ पर डेली क्विज होता है, इंग्लिश का, कंप्यूटर का, मैथ्स के क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं आप, तो उस क्विज में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। मैं जो मटेरियल भेजता हूँ वो देख सकते हैं। साथ ही साथ वीडियो का अपडेट्स मिलेगा, कोई भी वीडियो मिस नहीं होगा। और जो पीडीएफ वगैरह आपका एग्जाम जब एक से डेढ़ महीना रह जाएगा उस टाइम पे जो इंपॉर्टेंट मटेरियल मैं आपको भेजूंगा वो पुराना सारा मटेरियल, क्वेश्चन पेपर पुराने, वो सारे आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं।
तो आज ही इस नंबर से जुड़ जाइए, फिफ्टी रुपीज़ पे करना है आपको और चार महीने का आपको मेंबरशिप मिल जाएगा। अगर अभी तक आप नहीं जुड़े हैं, ऑफर चल रहा है मई में फिफ्टी रुपीज़ है, उसके बाद ये हंड्रेड हो जाएगा। पेटीएम, फ़ोनपे, गूगल पे इस नंबर पर करिए, आपको जुड़ जाएगा। फिर सवाल उठता है करंट अफेयर्स के लिए क्यों अलग पे करना पड़ता है। मंथली करंट अफेयर्स आप लोगों के लिए मंथली करंट अफेयर्स के लिए पे करना पड़ेगा हर महीने, लेकिन बाकी सारी चीज़ें आपको फिफ्टी रुपीज़ के अंदर अलग से फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती रहेगी। तो दोस्तों ये थे आज का हमारा वीडियो, एक छोटा सा mock test. आई होप आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, और तो आपको पता ही है। जय हिंद, जय Bharat। Take care, love you all, bye bye.